Hello friend, this is Nilesh और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल Anmol Nature. आज मैं फ्रेंड्स ये जो मेरी एरेका जो जितनी भी पाम्स थे उसकी जो सीरीज़ थी जो मैं बना रहा था कि मेरे पास पाम्स के कितने सेलेक्शंस हैं, तो उसमें से ये मेरा जो लास्ट है Areca palm, और इस प्लांट को आज मैं आपको दिखा रहा हूँ। और दो तीन दिन से मैं वीडियोस नहीं बना, बना रहा था क्योंकि उसका कारण था कि बहुत ज़्यादा हैवी रेनफॉल हो रहा था, जिसके कारण वीडियो बनाना बहुत मुश्किल हो रहा था, प्लांट्स को नहीं मैं दिखा पा रहा था आपको। तो आज मैं आपको ये इसके केयर के बारे में बताऊंगा और जितने भी मैंने पाम्स आपको दिखाए हैं सेम टू सेम वैसे ही केयर करनी है। तो आज मैं इसको किस तरीके से देख रेख करना है उसके बारे में बात करूंगा और इसके साथ साथ इसको किस तरीके की लाइट पसंद है, क्योंकि ये जितने भी हैं सेड लविंग प्लांट्स होते हैं ये जो होते हैं, और ये जो प्लांट सेड लविंग के साथ साथ इनको ब्राइट लाइट भी चाहिए, तो इसको इसकी केयर बहुत इजी होती है। आप इसको रख दीजिए और इसको वेल ड्रेन्ड सॉइल पसंद है और वेल फर्टाइल स्लो रिलीजिंग। तो आज मैं आपको जो है ये देखिए मेरे प्लांट्स में आ, कुछ इंसेक्ट्स जैसे ग्रास हॉपर या लोकस्ट होंगे उसका अटैक हुआ है ये, क्योंकि समर्स में आप क्या करते हैं मोस्ट ऑफ the plants को बंचेस में रख देते हैं, तो वहाँ पे इंसेक्ट पेस्ट के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं रहने के। तो मेरा शायद बंच में होने की वजह से ये जो, क्योंकि मानसून आने के बाद आप प्लांट्स को इधर उधर नहीं कर सकते, तो मैं ये लोकस्ट या फिर ग्रास हॉपर के कारण ये जो है ये प्लांट में इस तरीके से इनको खाया हुआ है। तो इसके इसका अगर आपके भी प्लांट में इस तरीके से कोई प्रॉब्लम है तो बहुत इजी सॉल्यूशन है फ्रेंड्स। सबसे पहले आप, आप क्या कीजिए, सोप वाटर लीजिए, सॉफ्ट सोप वाटर, जैसे अगर आपके पास कोई शैम्पू वगैरह है वो, या फिर आप हैंड वॉश को भी यूज़ कर सकते हो। आप क्या कीजिए उस पर स्प्रे कीजिए, फिर उसको अगर आपके यहाँ धूप आ रही होगी तो थोड़ी देर के लिए धूप में एक्सपोज कर दीजिए पंद्रह से दस मिनट के लिए। उसके बाद इसको नॉर्मल वाटर से इसको वॉश करने के बाद इसमें आप नीम ऑयल का छिड़काव कीजिए, जिसमें आप नीम ऑयल और थोड़ा सा सोप का मिक्सचर लेकर के, ताकि नीम ऑयल डिज़ोल्व हो सके वाटर में, इसलिए तब उसमें आप इस तरह से छिड़काव कर दीजिए। तो ना तो इंसेक्ट लगेंगे और अगर उसके एग्स होंगे वो भी मर जाएंगे। और अगर इंसेक्ट्स, क्योंकि इंसेक्ट्स ट्रांसमिट करते हैं, जो भी फंगस होते हैं उनके स्पोर्स को ट्रांसमिट करते हैं या फिर उनके लेग से या माउथ पार्ट से ट्रांसमिट हो जाते हैं, तो उससे भी क्योर करता है। तो आप इसको इस तरीके से रखिए और कुछ देर के लिए इसको थोड़ी देर सनलाइट में फिर से एक्सपोज कर दीजिए, तो ये जो प्लांट है आपका बहुत हेल्दी रहेगा। और ये जो समय है फ्रेंड्स, इसका प्रोपगेशन भी कर सकते हो। बहुत सारे प्लांट्स अगर आपके पॉट्स में आ गए हैं तो आप इसको प्रोपगेशन कर सकते हो। बहुत इजी टू प्रोपगेट प्लांट हैं, इसके छोटे-छोटे से बेबी प्लांट भी निकल जाते हैं, तो आप, आप लगा सकते हैं, आप उसको प्रोपगेट कर सकते हैं। अभी तो ये मेरा काफ़ी छोटा प्लांट है, फिर मैं इसमें दो से तीन जो हैं आपको प्लांट दिख रहे हो, प्लांट हैं इसमें मेरे, तो मैं अभी प्रोपेगेट नहीं करूँगा और सफिशिएंट है अभी इसमें, पॉट में भी पूरा फुलफिल भी नहीं हुआ है। तो इसके सॉइल की जो बात करते हैं, इसको इसको सॉइल को वेल ड्रेन सॉइल पसंद है। मैंने हाफ हाफ पार्ट सैंड और सॉइल और टू पार्ट्स ऑफ मैन्योर लिया है और मैं काउ डंग मैन्योर यूज़ करता हूँ, तो मैंने वो लिया है। और इसको स्लो रिलीजिंग फर्टिलाइज़र यूज़ ये बहुत इसको चाहिए होता है, तो स्लो रिलीजिंग फर्टिलाइज़र आप इसको दीजिए। और स्लो रिलीजिंग मैन्योर में जो है आप काउ डंग मैन्योर डाल सकते हैं, because cow dung manure बहुत ही ज़्यादा स्लो रिलीज और स्लो डिकम्पोज्ड होता है, तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो। और आप इसमें को अगर इंडोर लगा रहे हो तो कोकोपीट यूज़ कर सकते हो। और ये फ्रेंड्स इंडोर भी बहुत अच्छा चलता है। आउटडोर अगर रखिए तो आप इसको सेड एरिया प्रोवाइड कराइए, नहीं तो इसकी लीव्स जो होती हैं वो येलो येलो सी होने लग जाएंगी और ओवर वाटरिंग भी ये प्लांट को पसंद नहीं है। इसके साथ साथ इसको आप ऑफिस में लगा सकते हो, आप अपने बेडरूम में रख सकते हो, कॉलेजेस वगैरह में देखे होंगे। ये एयर प्यूरीफायर के होने के साथ साथ ये अपने आसपास के क्लाइमेट को बहुत ज़्यादा कूल, अकॉर्डिंग टू टेम्परेचर ये उससे दो से तीन डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर को लो कर देता है, इसलिए इसको कॉलेजेस वगैरह में लोग लगाना प्रेफर करते हैं। ये इजी टू केयर है और ये इसका लुक भी बहुत अच्छा आता है, इसलिए इसको हम लोग अपने गार्डन में लगाते हैं। और ये एक एयर प्यूरीफायर भी है, तो आप इसको अपने इंडोर से अपने साइड कॉर्नर पे लगा सकते हो। आ, ये बहुत ही अच्छा चलेगा। नर्स और ये जितने भी प्लांट लवर्स हैं या जितने भी गार्डनिंग्स हैं जो गार्डनिंग अपने घर में करते हैं, उनकी ये फर्स्ट प्रायोरिटी होती है कि ऐसे प्लांट्स लगाएं जो एवरग्रीन हो। तो ये उनमें से एक प्लांट है, एवरग्रीन रहने वाला ये जो है प्लांट है, तो आप इसको ज़रूर लगा सकते हैं अपने घर में। तो फ्रेंड्स I hope मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना। Thank you.